हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? तो ये राजगुरु मार्केट है हिसार की, वहाँ पर ये एक दुकान है जहाँ पर सूट थे और मुझे पसंद आ रहे थे काफ़ी। तो मैं यहाँ पर देखो, मैंने थोड़ा सा खुद का वीडियो बनाया था। उसके बाद जो यहाँ पर सूट दिखा रहे थे जो दीदी, उन्होंने बोला कि उनकी वीडियो मत बनाना। तो फिर उन्होंने भी बोला और शॉप वालों ने भी कहा कि ना यहाँ मतलब वीडियो वगैरह अलाउड नहीं है। तो मैंने कहा चलो मैं जो सूट पसंद कर लूँगी, सिलेक्ट कर लूँगी, मैं उस सूट की वीडियो बना लूँगी। तो बोलते हैं हाँ ये ठीक है। तो मैंने ज़्यादा तब भी नहीं बनाई वीडियो, मैंने कहा क्यों सामने वालों को अनकंफर्टेबल फील करना। तो यहाँ पे देखो proof तो आपको दिख ही गया है, देखो यहाँ पर दुकान पे, क्योंकि मेरे लिए ना आ, किसी मेरे ही पड़ोस में किसी ने मेरे लिए ये बात बोली है कि हाँ निधि को ना मतलब निधि अब कपड़े खुद नहीं खरीद रही, इसको कोई गिफ्ट में दे रहा है कपड़े। तो आप लोग खुद देख लीजिए, मैंने यहाँ आपको proof भी दिखा दिया है, मैं दुकान से खुद ख़रीद के लेकर आई हूँ। और ये देखिए यहाँ पर मैंने खाया है, ये ये है क्या बोलते हैं यार इसको, मसाला डोसा, प्लेन डोसा होता है ना जो, वो है। और साथ में देखो नारियल की चटनी है। और यहाँ पे मैं आपको अपनी ड्रेस दिखा रही थी, तो देखिए मैं मैंने आपको वो भी दिखाया था जब मैं सन सिटी में गई थी सूट ख़रीदने के लिए, और मैंने दुकान भी दिखाई। मैंने आप लोगों को ना देखो, मैंने सिर्फ दुकान तो दिखा दी कि हाँ दुकान इस दुकान से ख़रीदी हूँ, क्योंकि यार कम अच्छा सा नहीं लगता ना। पता है एक्चुअली क्या होता है, दुकानदार जैसे और कहीं आप दुकान पर जाते हो ना, जैसे आप किराने के स्टोर पर जाते हो या ग्रोसरी के दुकान पर जाते हो, वहाँ पर कोई नहीं मना करता, चाहे कितनी आप वीडियो बना लो। बट सूटों का काम ऐसा होता है ना कि इसलिए मना कर देते हैं लोग वीडियो बनाने से, क्योंकि उनके डिज़ाइन जो है ना, जैसे मान लो इनका कंपटीशन चलता है हर दुकान का दूसरी दुकान से, तो दुकानदारों को ना ये होता है कि इनके ये कौन से डिज़ाइन बेच रहे हैं, ये कहाँ से कपड़ा लेकर आ रहे हैं, तो ये चीज़ें दुकानदार ना कभी अपनी बताना नहीं पसंद करता, तो इसीलिए थोड़ा सा वो पसंद नहीं करते हैं ज़्यादातर दुकानदार। मतलब इतना फिर भी चलो मैंने इतना भी शूट आप लोगों के लिए दिखाने के लिए ले लिया कि आप खुद देख सकते हो, दुकान पे जा जा के कपड़े ख़रीद के लाई हूँ मैं। तो यहाँ ये वाली ये वाला जो सूट है ना मेरा, मैंने अभी पहनने के बाद मुझे लग रहा है ये मेरे थोड़ा लूज़ है, इसीलिए थोड़ा सा ना देखोगे ना अब यहाँ जैसे कमर की तरफ से थोड़ा सा मुझे लूज़ लग रहा है, मेरे को लग रहा है थोड़ी थोड़ी सिलाई जो भी मैं लाई हूँ ना कपड़े, मैं एक्सल साइज़ में ज़रूर लाई हूँ, लेकिन उनको मुझे थोड़ा थोड़ा कोई किसी को आधा इंच किसी को एक इंच मुझे साइड से फिटिंग करवानी पड़ेगी। और ये देख लीजिए विहान को मैंने मंडे को कल स्कूल भेजा था विहान को, और कल तबीयत ठीक थी विहान की। पता है क्या हो रहा है अब, अब मुझे खुद ही नहीं समझ में आ रहा। आज देखो कल विहान बिल्कुल ठीक था, एक्टिव भी था, खेल भी रहा था, कुछ खिला पिला रही थी, अच्छे से खा पी भी रहा था, कोई दिक्कत नहीं थी। और आज देख लो, सुबह से देख लो, अभी टाइम मेरे ख्याल से तीन बज रहे होंगे, कुछ भी नहीं खाया विहान ने, सुबह से कुछ नहीं खाया, सिर्फ लेटा हुआ है। हाँ पानी ज़रूर पी रहा है, पानी पिए जा रहा है। सुबह उल्टी आ गई थी इसको विहान को। तो अब मेरे को खुद ही समझ नहीं आ रहा मैं क्या, मतलब खाना भी बना रखा है मैंने प्रॉपर, दे दही रायता सब कुछ रखा है, फल फ्रूट भी रखा है, बट इसका मन, हाँ इसका मन ठीक नहीं है अभी।
हाँ। बाथरूम में भी आई थी।
तो ये ही आप देख लो यहाँ पे वीडियो जो कह रहे थे ना कि बच्चे को स्कूल से निकाल दिया, तो स्कूल से कुछ नहीं निकाला है मेरे बच्चे को, मेरा बच्चा स्कूल जाता है।
ठीक है? स्कूल जाता है मेरा बच्चा, आप देख लीजिए।
जाता हूँ।
और ये देख लीजिए, ये फ्रेंच फ्राइज़ बनाए थे मैंने। एक्चुअली पपीता सेत गया मेरे बच्चे को कल शाम को, मैंने गलत खिला दिया, मेरे को फेंक देना चाहिए था क्योंकि वो कटा हुआ पपीता था और कटा हुआ फल फ्रूट चाहे फ्रिज में भी रखा हो लेकिन उसका हाँ पुराना पुराना सा टेस्ट हो जाता है।
हाँ पुराना था।
फिर वही चीज़ है ना, थोड़ा था, ज़्यादा भी नहीं था, बिल्कुल ही एक कटोरी खिलाया था कट करके मैंने, तो वो ही नुकसान दे गया बच्चे को, मेरे को यही लग रहा है। इसीलिए सुबह सुबह, क्योंकि वो रखा रखा ऐसे हो जाता है, वैसे मतलब कटा हुआ था ना, मतलब ऐसे नहीं, मतलब पूरा जैसे आप बड़ा पपीता ले आई मैं, छोटा लेके आना चाहिए था मुझे। तो चलो यहाँ पे देखो, मैं थोड़ा सा यहाँ पे बिस्तरा बनाने लग रही हूँ, दीवान।
हाँ वो वो
और उस दिन हाँ तो मैंने कल यहाँ पे, हाँ कल मैंने ये जितनी भी कुर्तियाँ आप लोगों को लाइव करी थी, आपने नहीं देखी तो देख लीजिएगा, मैंने एक लाइव करी है, कल करी थी, जिसका जिसका मैंने नाम रखा था चौदह हज़ार रुपये की जो मैंने शॉपिंग करी, तो वो आप लाइव देख लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा मैंने कौन कौन सी ड्रेसेस परचेज़ करी है।
वो वो काटा था तो काटा था ठीक हो रहा था फिर फिर खराब हो गया।
और अगर आपने लाइव नहीं देखी तब भी चलो कोई बात नहीं, रोज़ आप मेरी वीडियो देखोगे तो आपको पता चल ही जाएगा, क्योंकि मैं रोज़ मतलब ड्रेसेस पहनती रहूँगी। तो ये वाला मैंने सूट था ही, मैंने मेरा जो मतलब लिया था संकल्प, उसका सेकंड डे था, तो मैंने ये वाला सूट पहना था। ग्रीन, ये मेहंदी कलर का सूट है मेरा, सिंपल सा है, देखो घर में पहनने के लिए ठीक है, कोई ऐसा भी नहीं है कि तड़क भड़क वाला सूट हो जो मैंने अभी पहना हुआ है। हरे रंग का नीचे मैंने प्लाजो पहना हुआ है, कोई ऐसा भी नहीं है कि बहुत ही फैंसी हो, बस सिंपल सा है देखो, है ना, लेकिन कुर्ती टाइप है। थोड़ी फिटिंग करवा लूँगी तो थोड़ा और अच्छा लगेगा, अभी थोड़ा ढीला ढीला है तो थोड़ा सा अजीब सा मुझे खुद को ही लग रहा है ये कि फिटिंग करवानी पड़ेगी थोड़ी थोड़ी मुझे कपड़ों की। तो ये देखिए, ये कुछ कपड़े थे, फटाफट इनको मैंने तय करके, ये अभी विहान को मैंने ट्यूशन भेज रखा था, तो जब मैं विहान को ट्यूशन भेज देती हूँ तो उसके बाद मैं क्या करती हूँ, यहाँ की जितना भी ये दीवान पे जितने भी कपड़े रखे हुए हैं इनको सेट करके, इनको देखो बेड यहाँ पे इस तरीके से लगा के ना, यहाँ पे जितने भी ये कपड़े हैं इनको तय कर करके मैं इसमें लगा दूँगी। ये जो आपको पोलोथीन्स दिख रहे हैं रख लूँगी, उसके बाद इनको फिटिंग करवाऊँगी। सच में मैं कई दिन हो गए पता है सोचते हुए कि मुझे ना, हाँ बेटा बोलो,
मम्मा मम्मा मम्मा। अरे पानी पीना है।
हाँ पानी देती हूँ, पानी देती हूँ, इसको प्यास तो लग रही है विहान को, पानी पिलाई जा रही हूँ। मैंने कहा पानी भी ठीक है, पपी जितना पिएगा बढ़िया है। तो मैं कह रही थी कि मेरे को ना एक कई दिन हो गए, मेरे को दो महीने हो गए आईब्रोज नहीं बनवाई, दो तीन महीने मैंने बनवाई थी जब मैं साथ वाले घर में रहा करती थी तब।
मम्मा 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 डॉक्टर बोलता है।
हाँ पानी पीना चाहिए। तो इन सारी कुर्तियों की देखो, इनमें से फिटिंग करवाऊंगी तभी ये ठीक आएंगी, बाकी रोज़ पहनूंगी। कुछ इयररिंग्स भी ख़रीदना चाह रही हूँ, सोच रही हूँ ले लूँ, क्योंकि कानों के इयररिंग्स थोड़े से रखे भी हुए हैं वैसे मेरे पास कुछ तो। तो यहाँ पे आप लोग भी कमेंट कर रहे हो कि निधि आपने ले ली इतनी सारी कुर्तियाँ, आगे सर्दियाँ आएँगी। तो ये देखो ये खाना था, ये मैंने ये इस तरीके से सब्ज़ी थी, चटनी थी, साथ में खिचड़ी के साथ मैंने शाम को खा ली थी। विहान को भी रात को खिचड़ी ही खिला दी थी मैंने। तो उसके बाद ये देखो मैंने सारे कपड़े तय कर करके लगा दिए थे। मैंने कहा थोड़ा सा कमरा तो सेट करूँ, बैठने लायक करूँ, कमरा बैठने लायक करूँ, सारा काम निपटाऊँ थोड़ा बहुत। कल लग के किया, आज भी कर रही हूँ। मैं कहा खाली बैठने से बढ़िया है, कुछ ना कुछ कामों में लगे रहो। अपने घर के काम करोगे तो देखो घर की साफ़ सफाई भी हो जाएगी, घर घर सुंदर भी लगेगा, सेट भी हो जाएगा। खाली बैठे टाइम ख़राब करने से क्या मिलेगा, आप ही बताइए ना कि मैं दो दो तीन तीन घंटे यूं ही बैठी रहूँ, उसे बढ़िया थोड़ा सा देखो घर के काम निपटा लेती हूँ। तो मैंने सोचा अब विहान गया हुआ है तो ये टाइम तो बिल्कुल भी ख़राब नहीं करूँगी। अब वैसे मैं विहान को जैसे यहाँ पड़ोस में नहीं छोड़ती विहान को शाम को बिल्कुल भी। अब शाम को मैं विहान को पार्क में ले जाती हूँ। जैसे यहाँ जैसे ट्यूशन जाता है ना, ट्यूशन से सीधा जैसे विहान के लिए कोई सेब वगैरह ले गई कट करके, कोई केला ले गई, उसके बाद तो मैं ये कह रही थी कि जैसे पार्क में ले जाती हूँ ना उधर, मतलब थोड़ा सा घर के नज़दीक ही है पार्क, वहाँ पे ले जाती हूँ एक मतलब आधा चालीस मिनट के लिए, तो वहाँ पे खेल लेता है विहान अंधेरे होने से पहले पहले। वहाँ पे झूले भी लगे हुए हैं पार्क में, तो वहाँ खिला के वहाँ पे सेब वगैरह खिला दिया, घूमते घूमते खा भी लेता है खुश होके। उसके बाद घर ले आती हूँ। पहले तो ये घर अपने हमारे घर के सामने ही बच्चों के साथ इधर उधर के बच्चे थे पड़ोस के, उनके साथ खेल लिया करता था। बट अब मैंने, मेरी कोशिश यही रहती है या तो विहान घर के अंदर ही रहे, मैं अकेला तो विहान को एक मिनट के लिए भी अब नहीं छोड़ती हूँ, गली में भी नहीं छोड़ती हूँ, क्योंकि अब आप लोगों को भी चीज़ें पता है तो फिर मेरे को डर लगता है। अपने बच्चे की सेफ्टी मेरे लिए सबसे ज़रूरी है, इसीलिए मैं घर में भी अंदर रहती हूँ तो ताला लगा के रखती हूँ कि अपने बच्चे को सेफ़ रखना है, इसकी सेफ्टी के लिए मैं इसको अपने पास ही रखती हूँ बिल्कुल हम पूरे टाइम। और बच्चे को मैं अगर खेलने का ज़िद करता है बच्चा तो मैं फिर भी नहीं सड़क पे छोड़ती हूँ, मैं इसको पार्क में अपने साथ ही लेके जाती हूँ, फिर वहीं से वापस ले आती हूँ। तो अभी देखो पीछे से मैंने ये कमरे की थोड़ी सी सफाई कर दी थी, उसके बाद विहान को ट्यूशन से लाने का समय हो गया था। फिर मैं कहा चलो बाकी काम बाद में करूँगी। कपड़े भी मेरे चार पाँच दिन के इकट्ठे हो रखे हैं, वो भी मुझे धोने के तो हैं, मुझे पता है। जैसे ही मुझे समय मिलेगा मैं वो कपड़े भी धोऊंगी। रोज़ मैं सोच ही रही हूँ एक दो दिन से आज धोऊँ आज धोऊँ। तो देखिए बच्चे की स्कूल की छुट्टी करवाने का मुझे भी बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। मैं खुद चाहती हूँ, देखो इतनी फ़ीस भरती हूँ, मैं भी चाहती हूँ मेरा बच्चा रोज़ जाए, स्कूल भी जाए, ट्यूशन भी जाए, लेकिन अब मैं करूँ क्या, अब आप बताओ, बीमारी आ जाए या बीमार हो जाए तब नहीं होता ना ये चीज़ अपने हाथ में। अब बच्चा की तबीयत हेल्थ ठीक नहीं है, उसको ज़बरदस्ती स्कूल कैसे भेजूँ मैं, ये चीज़ का आप खुद सोचिए ना। आज सुबह इसलिए इतना ढीला है, कुछ खा भी नहीं रहा, फिर वहाँ स्कूल में कैसे बैठे रहता है ये। तो मैंने इसीलिए छुट्टी करवाई। मैं अभी मैं ट्यूशन भी भेजना चाहती हूँ, बट मैं करूँ क्या, अभी भी ये होता ना कि कुछ खा पी ले बच्चा तो फिर इसलिए अच्छे से चला जाए। अब।
आज ये खाया नहीं इसने कुछ तो मैं क्या करती फिर? मैं कहा कुछ खा पी लेगा तो उसके बाद भेजूँगी ना तो, तो अभी खाना तो बना रखा है मैंने अब देखती हूँ अभी दही भी नहीं खाया इसने। थोड़ा सा खाएगा थोड़ा थोड़ा करके। तो फिर फिर ही भेजूँगी अपने बच्चे को। पूरा इसका इस, इसी के लिए तो बैठी हूँ मैं अपने बच्चे के लिए ये आप समझिए ना उस चीज़ को। तो ये देखिए यहाँ मैंने पीछे से विहान ट्यूशन गया हुआ था तो कमरे की ये देखो प्रॉपर सफाई कर दी थी और कल बिल्कुल ठीक खाना खा रहा था, कोई दिक्कत नहीं, अच्छे से दो तीन टाइम खाना भी खिलाया था, फल फ्रूट भी खिलाए थे। ऐसा लग रहा है जैसे मेरी नज़र लग गई, जैसे मैं विहान अभी बीमार चल रहा था ना तो मैंने वीडियो में बोल दिया ये बात कि अब विहान ठीक हो गया, अब तो खा पी रहा है। कल इसने खाया पिया, दो दिन से खा पी रहा था, आज फिर देखो। एक होता नहीं है कि ऐसे हो जाता है, देखो एकदम से हम खुश खुश हो जाते हैं ना ज़्यादा कि अरे नहीं अब तो बच्चा ठीक हो गया, अब तो बच्चा खाने पीने लग गया, तो वो चीज़ भी कहते हैं ना कि मुंह से बोल दो टोक लग जाती है थोड़ी सी, तो वही है ना, मैंने मेरे को भी नहीं इतना समझ थी तो मेरे को ऐसे नहीं बोलना चाहिए था, तो बस अपने बच्चे के लिए तो बट कोई बात नहीं, हो जाएगा मेरा बच्चा ठीक, मुझे पूरा भगवान पे भरोसा है, मेरे बच्चे को बिल्कुल ठीक कर देंगे भगवान जी, और ये बिल्कुल अच्छे से खाए पिएगा। तो यहाँ पे देखो इतने सारे बर्तन थे, तो मैं ये बर्तन धोने के, मैंने पता नहीं बर्तन बाद में आके धो, हाँ आके धोए थे सच्ची, पार्क से आ गई थी ना जब मैं, उसके बाद मैंने कहा थोड़े बहुत बर्तन धो के थोड़ा किचन विचन सेट कर देती हूँ। रात को खाना तो खिचड़ी बना रखी थी मैंने, दिन में विहान को खिलाई थी, तो मैंने कहा खिचड़ी खा के साथ ही खा लेंगे, मैंने तो शाम को खा लिया था खाना, तो विहान को खिचड़ी घी लगा के खिचड़ी खिला दी थी, क्योंकि पता है क्या है, कितना भी थोड़ा बनाओ खाना, अब मैं अकेली और मेरा बेटा, अब तीन तीन टाइम नहीं बनता खाना, अब यही हो जाता है। देखो दोपहर को खाना बनाए बनाएंगे ना, चाहे कितना कम बनाओ फिर भी दो टाइम का बन ही जाता है, अब वो खाना फिर पड़ रखा रहता है, वेस्ट होता है, तो उसका उससे बढ़िया फिर यही लगता है ना वही ख़त्म कर लेते हैं। तो दिन में खिचड़ी बनाई थी, थोड़ी बनाई थी, वो पड़ी थी, तो फिर अब मैंने कहा क्या बनाऊँ, और खिचड़ी रखी हुई है, ज़्यादा से ज़्यादा दही के साथ खिला दूँगी दही खिचड़ी, तो इसको ही ख़त्म करना है ना। तो बार बार या तो थोड़ा बिल्कुल ही थोड़ा बनाऊँ मैं, और कोशिश करूँगी कि मैं और थोड़ा बनाऊँ, जितना भी कोशिश करती हूँ फिर भी फालतू बन जाता है मुझसे। तो ये देखो ये सारे के सारे मैंने फिर बर्तन धोए थे, रात को मैं लेट सोई थी, पता नहीं क्यों, ऐसा कुछ किया भी नहीं मैंने कुछ स्पेशल, मैं बैठी रही, मैंने को नहीं पता, एक बजा दिया मैंने सोने सोने में, फिर भी मीन्स पता नहीं क्यों ऐसे ही बस होता नहीं कि ना नींद आ रही थी ना कुछ काम करने का मन कर रहा था। रात को मैं ऐसे खाली बैठ गई दो घंटे फिर रात को।